हेलो नमस्कार मित्रों, मैं हूं anand pandey, स्वागत करता हूं एक बार फिर हमारे tech channel anand r techno में। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको देने वाले हैं एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी। मित्रों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इंटरनेट डाटा जो होता है हमारे लिए कितना मायने रखता है। अगर हम एक यूट्यूबर हैं तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है। किसी किसी का मोबाइल फ़ोन या फिर एंड्रॉयड फ़ोन मित्रों, उसका बहुत ज़्यादा डाटा एक्सेस कर लेता है या बहुत ज़्यादा डाटा खाता है। बहुत जल्दी ही डाटा एक जी बी, दो जी बी, तीन जी बी जो भी है वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। और कभी-कभी बहुत ज़्यादा मोबाइल नहीं चलाते हुए भी हमारे डाटा ख़त्म हो जाते हैं। क्या कारण होता है मित्रों, इसके पीछे क्या वजह होती है कि हमारा डाटा इतना ज़्यादा मात्रा में खर्चा हो जाता है जबकि हम उतने हिसाब से देखें तो मोबाइल नहीं चलाए होते हैं। तो इसके पीछे क्या कारण होती है, असलियत क्या होता है इसके पीछे मित्रों, चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और बताते हैं आपको। इससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है मित्रों, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे तो आने वाले वीडियो की सूचनाएं आपको मिल जाएंगी। तो चलिए मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं और वहां से आपको बताते हैं कि किस वजह से हमारे इतने ज़्यादा डाटा एक्सेस होते हैं।
सबसे पहले क्या करना है मित्रों, हमें सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जा कर के यहाँ पे ऐप सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे ऐप सेटिंग में क्लिक करना है। यहाँ पे जितने एप्लीकेशन हमारे मोबाइल में हैं अभी तक जो हमने इंस्टॉल किया हुआ है वो सारे के सारे यहाँ पे दिखने लग जाएंगे, ठीक है। और हमें करना क्या है, किसी एक एप्लीकेशन को, जैसे हमने अमेज़ॉन को लिया, ठीक है, यहाँ पे अमेज़ॉन दिख रहा है पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे, तो हमने अमेज़ॉन को लिया, ठीक है। और यहाँ पे ऊपर डाटा दिख रहा है, ठीक है, यहाँ ऊपर वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है, ओके, ये जो डाटा में यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं अलाउ परमिशन दिया हुआ है डाटा इंटरनल एक्सेस करने का, जिस पे ऑन है तो इसे हमें ऑफ कर देना है। सिंपली हम इस बटन को ऑफ कर देंगे क्योंकि ये हमारा इंटरनल एक्सेस करते रहता है डाटा को ऑल टाइम, तो हमें इसे बंद कर देना है, ठीक है। ये हमारा डाटा का बचत करेगा। ऐसे ही किसी और एप्लीकेशन को भी देख लेते हैं, जैसे जो मोबाइल में पहले से हैं वो उसको छोड़ देना है। एजेड रिकॉर्डर, एजेड रिकॉर्डर में भी यहाँ पे एक्सेस कर रहा है, जो इंटरनल एक्सेस कर रहा है डाटा को बंद कर देना है, ठीक है। यानी ये बहुत सारे डाटा लेते रहते हैं, आप मोबाइल चलाएं या ना चलाएं, ठीक है। तो या तो अपने डाटा को बंद करके रखिए या तो इस तरह से इन चीज़ों को बंद करके रखिए। ये इन अलाउ परमिशन को बंद कर देना है। जब हम कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं, देखिए इन, इसको भी ले लेते हैं, ठीक है, फेसबुक को भी। तो इस तरह से जो जितने एप्लीकेशन हम डाउनलोड करते हैं तो वहाँ पे अलाउ परमिशन देते चले जाते हैं, लेकिन यहाँ पे हम नहीं देखते हैं कि यहाँ पे कॉन्टैक्ट, गैलरी, इन चीज़ों का परमिशन तो हम दे ही देते हैं देखने के लिए, लेकिन यहाँ पे एक अलाउ का परमिशन हमारे डाटा के लिए होता है, हम इसे दे देते हैं जिससे इंटरनल डाटा एक्सेस करते रहते हैं। ये एक तरह से डाटा चोरी करते हैं और ये बहुत बड़े बड़े ब्रांड कंपनियां भी करती हैं। तो इन चीज़ों को बंद कर देना हमें, क्योंकि हमारे डाटा आधा से ज़्यादा डाटा तो ये लोग यूज़ कर लेंगे, फिर हमारे पास डाटा बचेगा कहाँ से। इंटरनल एक्सेस होते रहता है हमेशा डाटा। तो इन चीज़ों को आप देख लेना है सिंपली, जिस तरह से मैं यहाँ पे सभी को बंद कर रहा हूँ ठीक इसी तरह से आपको बंद कर देना है, ठीक है। क्योंकि यही एक सबसे बड़ा वजह होता है जिससे हमारा बैटरी भी जाता है, साथ में डाटा भी जाता है। बैटरी इसलिए जाता है मित्रों कि जब डाटा एक्सेस हो रहा है आपके मोबाइल में ऑल टाइम, तो बैटरी भी जाएगा जल्दी, ठीक है। तो हम ये बहुत बड़ी चूक करते हैं, हमें बंद कर लेना है। हालांकि कुछ एप्लीकेशन ऐसे हैं जो मोबाइल के साथ में इंस्टॉल करते ही, जैसे मोबाइल के साथ में है एप्लीकेशन मिलते हैं, वो कुछ कम हद तक कम करते हैं यूज डाटा को हमारे, लेकिन हमें फिर भी इन चीज़ों को ध्यान रखना है। हमें ये इंटरनल एक्सेस का जो डाटा एक्सेस कर रहा है इसको तो बंद कर ही लेना है, ठीक है। बाकी की परमिशन आप नहीं देंगे तो शायद वो एप्लीकेशन ना चले, जो भी एप्लीकेशन है आपके मोबाइल में, तो आपको परमिशन देना ही ज़रूरी है कॉन्टैक्ट वगैरह का, ठीक है, गैलरी वगैरह का। लेकिन यहाँ पे इस परमिशन को तो आपको आपने बंद कर देना है सिंपली। और ऐसा नहीं है कि कोई एप्लीकेशन नहीं चलेगा अगर मैं परमिशन बंद करता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे एक स्नैक वीडियो है, यहाँ पे मैं इसका परमिशन बंद किया हूँ, आप देख सकते हैं। और मैं इस एप्लीकेशन का अगर ओपन करता हूँ तो ये एप्लीकेशन चलेगा, जैसे काम कर रहा था वैसे ही काम करेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे है मेरा स्नैक वीडियो, और इसे मैं ओपन करता हूँ, जैसे काम कर रहा था ठीक वैसे ही काम करेगा, फुल काम करेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये आपका फालतू में डाटा खा रहा था, इसे बंद कर देना है, ठीक है। मेरे देख सकते हैं इतने सारे वीडियो हैं, तो ये बिल्कुल चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम क्यों इसे परमिशन दें डाटा का, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगता है मित्रों तो प्लीज़ यार लाइक कर लेना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाना। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।